हेलो एवरीवन, तो ये है हमारे राजस्थान बोर्ड class 10th की इंग्लिश की बुक Footprints without feet. आज से हम पढ़ेंगे इसका चैप्टर नंबर 1। इसमें चैप्टर नंबर 1 है a triumph of surgery. तो इसके कुछ पार्ट्स हम पढ़ेंगे आज, शुरू करेंगे। तो ये जो चैप्टर है ये एक, अ, डॉग से रिलेटेड चैप्टर है, जिसमें एक डॉक्टर है, एक डॉग है और एक उसकी डॉग की मिस्ट्रेस यानी उसकी मालकिन है। तो देखते हैं इस स्टोरी में क्या है। I was really worried about Tricky this time. तो इसमें ट्रिकी क्या है, उस डॉग का नेम है जो कि इस, अ, स्टोरी का लीड हीरो है, यानी जिसके बारे में ये स्टोरी है। I was really worried about Tricky this time. Worried यानी चिंतित था। I was really worried about Tricky this time. मैं इस समय ट्रिकी के बारे में बहुत चिंतित था। I had pulled up my car when I saw him in the street with his mistress. I had pulled up यानी मैंने रोक ली, my car मेरी कार, व्हेन जब, आई वो I saw मैंने देखा, हिम, हिम यानी कि, उसको, किसको, ट्रिकी यानी उस डॉग को मैंने देखा, इन द स्ट्रीट उस गली में, विद हिज मिस्ट्रेस उसकी मालकिन के साथ। I had pulled up my car मैंने मेरी कार को रोक लिया, व्हेन जब मैंने देखा उसको यानी ट्रिकी उस डॉग को, इन द स्ट्रीट उस स्ट्रीट में, विद हिज मिस्ट्रेस अपनी मालकिन के साथ। तो इसमें ये कह रहा है I was really worried about Tricky this time, मैं इस समय ट्रिकी के बारे में बहुत चिंतित था। I had pulled up my car जब मैंने अपनी कार को रोका, कब, जब मैंने ट्रिकी को देखा स्ट्रीट में उसकी मालकिन के साथ। And I was shocked at his appearance, तो मैं जो उसका जो I was shocked यानी मैं एकदम से सदमे में आ गया या एकदम से आश्चर्यचकित रह गया। शॉक्ड का मतलब होता है सदमा। एट हिज अपीयरेंस उसके जो अपीयरेंस यानी बाहरी आवरण। तो इसमें जितने भी हार्ड वर्ड्स होंगे उसको मैं इसके 2-3 पैराग्राफ्स कराने के बाद आपको सारे हार्ड वर्ड्स लिखा दूंगी।
पहले आप अंडरलाइन करते जाएं जो जो आपको हार्ड वर्ड्स लगे, उसके बाद मैं मोस्टली कोशिश करूँगी हार्ड वर्ड्स लिखाने की। I was shocked at his appearance, मैं शॉक्ड था उसके बाहरी आवरण को या उसको देख के। He had become hugely fat like a bloated sausage with a leg at each corner. He had become hugely fat, hugely यानी बहुत बड़ा, बिकम यानी हो गया था, फैट यानी मोटा, वह बहुत ही मोटा हो गया था। Like a bloated sausage, sausage क्या होते हैं? मांस, मांस को उसके लंबे या गोल आकार का बना के मांस को उसका पानी वानी निकाल के जो वो सॉसेज होते हैं। लाइक ए ब्लॉटेड सॉसेज, एक ब्लॉटेड यानी मोटे सॉस जैसा, सॉसेज जैसा हो गया था। With a leg at each corner, उसकी जो चारों जो पैर थे वो कैसे हो गए थे? एक ब्लॉटेड सॉस जैसे, वह बहुत मोटा हो गया था। और with a leg at each corner, उसके जितने भी पैर थे वो कैसे हो गए थे? ब्लॉटेड सॉसेज जैसे। His eyes, उसकी आंखें, ब्लड शॉट एंड र्यूमी, उसकी आंखें कैसी हो गई थी? रूमी यानी जैसे थोड़ी सी गीली या जैसे आंखों से पानी सा आता रहता है, ऐसी हो गई थी। ठीक है, ब्लड शॉट यानी बिल्कुल लाल। His eyes, उसकी आंखें ब्लड शॉट बिल्कुल खून जैसी लाल हो गई थी। एंड र्यूमी यानी उन, उनमें से थोड़ा सा पानी भी आ रहा था, हल्की सी गीली गीली आंखें होती हैं उस तरीके की। Stared straight ahead and his tongue lolled from his jaws. Stared यानी घूरना, स्ट्रेट वह लगातार आगे की तरफ घूर रहा था। एंड his tongue और उसकी जीभ लोल्ड यानी बाहर लटक जाती है उस तरीके से। From his jaws, jaws means जबड़े होते हैं, तो जो उसकी जीभ थी वह भी लटकी हुई थी उसके जबड़ों में से। स्टेयर्ड स्ट्रेट अहेड, और उसकी जो वो जो आंखें थी जो बहुत ही र्यूमी या बिल्कुल लाल हो गई थी, वह उनको उनसे आगे की तरफ लगातार घूरे जा रहा था। मिसेस पम्फ्रे, तो इस जो ट्रिकी है उसकी मालकिन का नाम क्या है? Mrs Pumphrey. Hastened to explain, तो जब उनसे पूछा उनको, मतलब जैसे ही उनको डॉक्टर दिखा, जब उसने अपनी कार रोकी और उसने उस ट्रिकी को अपनी मालकिन के साथ उस स्ट्रीट में से आते हुए देखा, तो मिसेस पैम्फ्रे क्या हेस्टेंड हो गई थी, यानी थोड़ी सकपका गई थी एक्सप्लेन करने में। He was so listless, ठीक है, जो ट्रिकी था वो कैसा दिख रहा था? थोड़ा थका हुआ सा, परेशान सा। Mister Herriot मिस्टर हैरियट कौन है? वो डॉक्टर। जो इस वृत्तांत को पूरा बता रहे हैं वो कौन है? एक डॉक्टर हैं जिनका नाम क्या है? मिस्टर हैरियट। तो ही वॉज सो लिस्टलेस, मतलब ये कैसा लग रहा है? वो कहती है कि मिस्टर पम्फ्रे क्या कहती हैं कि ही वॉज सो लिस्टलेस, यानी ये जो ट्रिकी है ये कैसा लग रहा है? थोड़ा परेशान सा या उदासीन सा या थका हुआ सा लग रहा है। मिस्टर हैरियट, मिस्टर हैरियट से वो कह रही हैं he seemed to have no energy, ऐसा लगता है जैसे इसके अंदर कोई ताकत ही नहीं बची है। ही सीम्ड यानी प्रतीत होता है, टू हैव नो एनर्जी जैसे इसके अंदर ही कोई ताकत ही नहीं बची है। I thought he must be suffering from malnutrition. I thought मैंने सोचा था, he must be suffering, suffering यानी परेशान या पीड़ित, या किससे पीड़ित है? फ्रॉम माल न्यूट्रिशन यानी पोषण की कमी या कुपोषण से पीड़ित है। ये कौन बोल रहा है? मिसेस पेम्फ्रे किससे बोल रही हैं? मिस्टर हैरियट से। ठीक है। So I have been giving him some little extras between meals to build up, to build him up. So I have been giving him, तो मैंने क्या किया, उसको देना शुरू किया। किसको? ट्रिकी को। सम लिटिल एक्स्ट्राज यानी खाने में जैसे एक हम रूटीन में उसको एक रोटी दे रहे हैं या कुछ ब्रेड या ऐसे एक अंडा दे रहे हैं या कुछ भी जो उनको खिलाती होगी वो, तो मैंने इसको थोड़ा एक्स्ट्रा खाना देना शुरू कर दिया। Between meals to build him up, ये इसको जो मैं खाना देती थी उसके बीच में इसको मैंने एक्स्ट्रा खाना देना शुरू कर दिया। एक्स्ट्रा कोई भी चीज़ें जो वो खिलाती होगी, क्योंकि उसको कैसा लग रहा था कि यह किससे सफ़र कर रहा है, कुपोषण से, मेल न्यूट्रिशन में कुपोषण से पीड़ित है। Some malt and cod liver oil and a bowl of Horlicks at night to make him sleep, nothing much really. ठीक है, माल्ट मीन्स जौ, कुछ जौ एंड कॉड लीवर ऑयल, और कॉड लीवर ऑयल जो कि एक मछली वगैरह का शायद उनके लीवर का ऑयल होता है, and a bowl of Horlicks और एक कटोरी हॉर्लिक्स का, <clears throat> एट नाइट रात में, टू मेक हिम स्लीप जिससे कि वह सो सके, नथिंग मच रियली सच में इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। तो जो मिसेस पेम्फ्रे हैं वो क्या बता रही हैं कि वो उसको, उन्होंने, उसको लगता था कि ये कुपोषण का शिकार है, तो उन्होंने उसके खाने के बीच में उसको कुछ, कुछ एक्स्ट्रा खाना शुरू कर दिया। क्या? कुछ जौ, कुछ कॉड लीवर ऑयल और कुछ हॉर्लिक्स के कटोरी एक्स्ट्रा उसको दूध में देने लगी। नथिंग मच रियली, इससे अधिक कुछ नहीं।
And did you cut down on the sweets things as I told you? And did you cut down on the sweet things as I told you? तो ये कौन बोल रहा है? डॉक्टर हैरियट। किससे? मिसेस पेम्फ्रे से। वो फिर क्या बोलते हैं? And did you cut down, और क्या आपने कम किया? कट डाउन मीन्स हटाना या कम करना। ऑन द स्वीट थिंग्स, वो मीठी चीज़ें, एज आई टोल्ड यू। तो डॉक्टर ने उससे कहा होगा कि भाई इसको मीठा कम देना, तो क्या, और वो पहले उसको मीठा ज़्यादा खिलाती होंगी, तो डॉक्टर कह रहा है क्या आपने इसको कम मीठा खिलाना शुरू किया जैसा मैंने आपसे कहा था? ओह I did for a bit, यानी हाँ मैंने थोड़ा सा किया था। फॉर ए बिट यानी थोड़ा बहुत, हाँ जैसे वो पहले ज़्यादा खिलाती थी तो उससे थोड़ा बहुत कम खिलाना शुरू किया था। But he seemed to be so weak I had to relent. तो ये क्या कह रही है? But he seemed to be so weak, तो उसको कैसा लगा, तो ये कुछ थोड़ा कमज़ोर सा लगा। आई हैड टू रिलेंट, तो मैंने उसको मीठा खाने की थोड़ी छूट दे दी। तो डॉक्टर ने उससे कहा कि क्या आपने इसको कम मीठा देना शुरू कर दिया जैसा मैंने आपसे कहा था? तो मिसेस पेम्फ्रे कहती है कि हाँ थोड़ा बहुत कम किया है, बट ये मुझे थोड़ा वीक लगा तो मैंने इसको थोड़ा, मतलब हो सकता है वो डॉग मीठा खाने का शौकीन हो, तो इसको थोड़ी सी मीठा खाने के लिए छूट दे दी है। He does love cream cakes and chocolates so, क्योंकि इसको क्या पसंद है? क्रीम केक्स और चॉकलेट्स पसंद हैं। So I can't refuse, I can't bear to refuse him, तो मैं इसको मना नहीं कर पाई। डॉक्टर ने कहा था इसको मीठा कम देना, उसने थोड़ा बहुत शुरू भी किया उसको मीठा कम देना, लेकिन उसको क्या पसंद है? क्रीम केक्स और चॉकलेट्स पसंद हैं। तो मिसेस पेम्फ्रे को लगा कि भाई ये थोड़ा वीक हो रहा है, तो इसको उन्होंने थोड़े अधिक मीठा खाने की छूट दे दी। I looked down again at the little dog, मैंने फिर से नीचे की तरफ उस छोटे से कुत्ते को देखा। दैट वॉज द ट्रबल, वो किस में था? थोड़ी परेशानी में था। Tricki's only fault was greed, तो ट्रिकी की सिर्फ गलती क्या थी? ग्रीड मीन्स लालच, कि वह लालची था, मतलब उसको मीठा खाना बहुत पसंद था। तो उसकी जो मिस्ट्रेस थी या मालकिन थी उसको लगता था कि भाई ये कमज़ोर हो रहा है, और उसको वो क्या है, एक लालची प्रवृत्ति का कुत्ता है।
तो वह परेशानी में क्यों? अपनी ग्रीड यानी लालच की वजह से। He had never been known to refuse food. वह जानता ही नहीं था कि अगर उसको भूख भी नहीं है तो भी वह मतलब खा लेता था, यानी वह खाने के लिए मना नहीं कर पाता था। He had never been known to refuse food. वह खाने को मना करना ही नहीं जानता था, मतलब जितनी बार उसके सामने खाना रख दिया तो वो खा लेता था। He would tackle a meal at any hour of the day और नाइट। वह कोई भी खाना रात में, दिन में, या एक घंटे में या किसी भी घंटे में वह खाना खा लेता था। And I wondered about all the things Mrs Pumphrey hadn't mentioned. और वह उन सभी चीज़ों के लिए भी चिंतित था। कौन? डॉक्टर हैरियट, जिनको मिसेस पैम्फ्रे ने उसको मेंशन ही नहीं किया था। यानी कुछ चीज़ें मिसेस पैम्फ्रे ने छुपा ली थी डॉक्टर से कि कहीं डॉक्टर गुस्सा ना करें या फिर डॉक्टर के पास उसका ट्रीटमेंट चल रहा है, तो इसलिए उन जो मिसेस पैम्फ्रे थी उन्होंने बहुत सारी चीज़ों के बारे में तो डॉक्टर को बताया ही नहीं था। Well, he has his little walks with me as you can see. लेकिन देखो वह अपने छोट मतलब थोड़ी थोड़ी वॉक्स, वो सॉरी ये इसमें बीच में रह गया। Are you giving him plenty of exercise? Doctor ने कहा होगा कि भाई इसको थोड़ी थोड़ी एक्सरसाइज भी कराया करना। तो डॉक्टर पूछता are you giving him plenty of exercise? Plenty of यानी थोड़ी बहुत, क्या आप उसको थोड़ी बहुत मात्रा में एक्सरसाइजेस करा रहे हो? डॉक्टर पूछता है मिसेस पेम्फ्रे से। तो डॉक्टर वो मिसेस पेम्फ्रे आंसर देती हैं, वेल अच्छा, he has his little walks with me as you can see. आप देख सकते हो वह मेरे साथ थोड़ा थोड़ा चल रहा है, यानी थोड़ी थोड़ी वॉक मेरे साथ करता है। But Hodgkin the gardener has been down with lumbago, so there has been no ring throwing lately. लेकिन, लेकिन जो हॉडकिन है, इसमें हॉडकिन कौन है? मिसेस पेम्फ्रे का माली, यानी उसकी जो गार्डनर वगैरह की वो करता है देखभाल। बट हॉडकिन द गार्डनर, इसमें है ना गार्डनर मीन्स बाग बगीचे की सुरक्षा करने वाला या फिर वो सॉरी वो माली। Has been down with ल्यू लम्बेगो। लम्बेगो क्या है? अ, कमर के दर्द की परेशानी को क्या है? लम्बेगो बोलते हैं। तो वो उसको क्या हो गया है? लम्बेगो से पीड़ित हो गया है। So there has been no ring throwing lately. तो वो उसको खिलाता होगा वो रिंग फेंक के, जैसे रिंग फेंकता है फिर डॉग भाग के उसको लेके आता है अपने मुंह में, उस तरीके का कोई खेल खिलाता होगा। लेकिन वह इस काम को नहीं कर पा रहा। क्यों? जो दो जो हॉडकिन है उनका माली है, उसके क्या हो गया है? कमर का दर्द हो गया है।
तो ये इस चैप्टर में आए हुए कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड मीनिंग्स हैं। ब्लॉटेड देख लेना आप उसमें अंडरलाइन करके और फिर उनको लिख लेना, या फिर इनसे ये फ़ायदा होगा कि जब भी अभी आप ये चैप्टर पढ़ोगे और आपको वर्ड मीनिंग्स पता होंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। ब्लॉटेड मीन्स फूला हुआ, अपीयरेंस यानी बाहरी आवरण, रियूमी पानी आना, गीली आंखें, तो आंखें गीली होती हैं उनमें से पानी आता है तो क्या है, रियूमी। लोल्ड यानी लटकी हुई, जॉ मीन्स जबड़ा, ब्लड शॉट खून जैसी लाल आंखें, हेस्टन्ड तेजी से या जल्दी से, लिस्टलेस उदासीन या थका हुआ, माल न्यूट्रिशन कुपोषण, माल्ट जौ, फॉर अ बिट यानी थोड़ा बहुत, रिलेंट थोड़ी छूट या नरमी, ग्रीड लालची, फॉल्ट कमी, वंडर्ड उत्सुक, प्लेंटी ऑफ थोड़ा बहुत, लंबेगो कमर का दर्द, सीवियर यानी कठोर और रंग मीन्स मरोड़ना। तो ये जो हमने चैप्टर पढ़ाया है, जितना भी चैप्टर पढ़ाया उसमें जो हार्ड वर्ड्स आए वो ये हैं, और अगर इसके अलावा भी कोई आपको हार्ड वर्ड लगे तो आप मैसेज करें। तो इस चैप्टर का नेक्स्ट पार्ट हम कल पढ़ेंगे। और भी अगर कोई क्वेरी हो इससे रिलेटेड तो आप मुझसे डायरेक्ट मैसेज करके पूछ सकते हैं, मैं सबका आंसर ज़रूर दूंगी। कोई भी परेशानी हो तो उसके लिए मैसेज कर देना। Thank you so much, have a nice day.